नमस्कार उडान आईएस अकादमी के 36 वर्द समसामिक प्रश्णोतर श्रिंखला में मैं सुधिर वर्मा आप सभी का पुनाए एक बार स्वागत करता हूँ इस समसामिक प्रश्णोतर श्रिंखला में हमने प्रयास किया है हाल फिलाल में चर्चित उन सभी घटना क्रमों का आप तक प्रश्णोतर के माध्यम से पहुंचाने का जो आपके एक्जाम के पॉइंट आफ यू से अत्यंत महत्वपोर्ण है तो आज की प्रश्णोतर श्रिंखला में हमारा पहला प्रश्ण है शाम परियोजना किस नदी पर निर्मिद है आपके पास ऑप्शन में है कनहार नदी, मोरन नदी, घुर्णगुटा नदी और सूर्या नदी तो आपको बता दे कि यह जो शाम प्रोजेक्ट है, शाम परियोजना है, यह आपका किस जिले में इस्तित है, सरगूजा जिले में इस्तित है, और यह बनाया गया है आपका घुनगुट्टा नदी के ओपर, ठीक, अब यह बात आती है कि शाम परियोजना करेंट अफेर का सर दिया गया है ठीक तो याद रखेंगे सरगुजा से फतेहपूर को जोड़ेगा कौन क्यामपर योजना से निकालनी जाने वाली नहरों के द्वारा ठीक चलिए हमारा अगला प्रशन है कामधेनु विश्विद्यालया का नाम करंट किस व्यक्तित्तु के नाम पर किया गया है दा कामधेनु विश्विद्यालया has been named after which personality आपके पास option में है दाउश्री वासुदेव चंद्राकर जी दाउश्री कल्यान सिंग जी दाउश्री दुलार मंदर जी या दाउश्री रामचंद्र देश्मुग जी ठीक तो इसका उत्तर है आपका दाउश्री वासुदेव च पदस्य रहे हैं और इनको कहा जाता है कि यह हमारे वर्तमान मुख्य मंत्री जो है भुपेश बगेल जी उनके राजनेतिक गूरु है तिक याद रखेंगे इसको तो कामधेनु विश्विद्यालया के नामकरन किसके नाम पर कर दिया गया है दाउश्री वासुदेव शष्वी अवार्ड इस गीवन बाई दच तिसगर्ड गॉर्मेंट लेबर डिपार्टमेंट पर आउट्स्टेंडिंग टास्क इन दे लेबर इंटेंसिव सेक्टर आपके पास ऑप्शन में है स्वर्गिय रांचद्र देश्मुग जी स्वर्गिय रामानुच प्रताप स सेद्यव जी कि स्वर्गिय रामानुच पताप सेद्यव जी जो है वो आपके कोरियर याजसत से जुड़े हुए हैं कोरियर याजसत से संबंधित व्यक्तित हैं और इनकी इसप्रिति में श्रम छेत्र में उतक्रिष्ट कार्य करने के लिए श्रम या शष्वी पुरस्कार दिया जाता है चलिए हमारा अगला प्रशन है भोरम देव आजीवी का परिसर का निर्माण किया गया है दब भोरम देव आजीवी का परिसर has been constructed आपके पास ओप्शन में है मनरेगा के अंतरगत दीन दयाल उपाध्याय कौशल विकाश योजना के अंतरगत है इसका निर्माण किया गया है हाली में कबीर धाम जिले में एक गाउं है जिसका नाम है राजानवा गाउं इस राजानवा गाउं में भोरम देव आजीवी का परिसर की स्थापना की गई है और ये जो भोरम देव आजीवी का परिसर है इसको बनाने का Hemdash क्या है, लोगों को स्वारोजगार से जोड़ना और उनके कौशल में विकास करना ठीक है, यह यह बोल सकते हों लोगों के कौशल विकास को बढ़हावा दे करके उन्हें स्वारोजगार का और सरुपलद कराना ठीक है, तो ये जो परिसर है है यह बनाया गया है आपका राश्टी ग्रामिन आजीवी का मिशन के अंतरगत ठीक है जिसको हम लोग बोलते है नरलम नेशनल गूरल लाइवलिहूड मिशन इसको 36 गड़ में क्या नाम दिया गया है विहान इसके अंतरगत यह जो बोल देव आजीवी का परिसर है इसका निर्मान किया गया है ठीक चले हमारा अगला प्रशन है भूमी इन लोगों को काबिज जमीन का पट्ट देने संबंधी र को बोल रहे कि वह योजना कौन सी है जिसमें भूमी इन लोगों को उनके द्वारा रहे जाने वाले हैं देखिए वो जमीन पर रह रहे हैं जिसका मालिकाना हाक उनके पास नहीं है काबिज जमीन है वो ठीक उसका पट्ट जो है राज्य सरकार के द्वारा उनको दे दिया जाता है तो वो योजना कौन सी है राजीव अश्राई योजना राजीव घरंदा योजना इंद्रगंदी आवास योजना या अटल आवास योजना इसमें से अंतिम के दो तो आपके ऐसे ही कड़ गए क्यों कड़ गए वहीं क्योंकि आपको प्रश्ण में क्या बुला है राज्य प्रवर्तित योजना ठीक है और ये दोनों क्या है केंद्र प्रवर्तित योजना है याने इनका संचालन जो किसके द्वारा किया जा रहा है केंद्र सरकार के द्वारा किया जा रहा है ठीक तो ना तो ये उत्तर हो सकता है नहीं ये हो सकता है ठीक इसका उत्तर क्या ह राजीव आश्राई योजना ये याद रखेंगे ठीक और हाल ही में ये योजना चालू की गई है और इसके अंतरगत ये अनुमान लगाया गया है कि लगभग दो लाख राज्यभर के कुल दो लाख निवासी जो है इस योजना के द्वारा लाभानवित होंगे चलिए हमारा अगला प्रश्ण है तो इसका आंसर है 300 करोण याद रखेंगे इसको क्योंकि नदियों से प्रश्ण आते है और हाल ही में बहुत सारे नदी प्राधी करणों की भी इस थापना की गई है ठीक और ये mission clean खारून जो है ये especially जुड़ा है आपका रायपुर जिले से ठीक तो ये महत्तुपूर्ण हो जाता है याद रखेंगे इसको ठीक हाली में इंद्रवती प्राधिकरण का भी गठन किया गया है जिसमें इंद्रवती की साफ सफाई की जाएगी वैसी ही एक यूजन है mission clean खारून जिसमें खारून नदी को इसके उद्गम से लेकर इसके अंतिम छोर तक इसकी सफाई की जाएगी ठीक तो उसकी estimated लागत कितनी ह 300 करोड रूपे हैं चलिए हमारा अगला प्रश्ण है हाल ही में मुख्यमंत्री ने किसी स्थान पर बास आधारित कारखाना खोलने की बात कही है तिक the chief minister has recently dialogue to open the bamboo based factory in which place आपके पास option में है भिलाई नारायानपूर भुपाल पत्नम या कांकेर तिक तो आपको बता दे कि हाल में जो 11 संसकरण लोकवानी का प्रसारित हुआ है उसमें मुख्यमंत्री ने ये बात कही है कि भुपाल पत्नम में एक बास पर आधारित factory खोली जाएगी ठीक है क्यों खोली जाएगी क्योंकि बास जो है वो बस्तर संभाग में बहुतायत मात्र में उत्पन होते हैं और उ देट चैपर दाने निव एग्रिकल्चरल डिपार्टमेंट बिलिंग इस प्रपोजड इन दा स्टेट ये जोव अंग्रिकल्चरल डिपार्टमेंट बिलिंग है इसी का नाम क्या रखा गया है क्रिशी भावन याद रखेंगे इसको तीक आपके पास ऑप्शन में नवार प्राइपूर में याद रखेंगे इसको चलिए नुमारा अगला प्रश्न है हाल ही में अधोसर रचना के रख रखाओ एवं उन्नयन हेतु गठित प्राधिकरन के अध्यक्चित कौन होंगे आपको पूछ रहे कि अभी हाली में एक प्राधिकरन गठित की गई है वही किसके लिए जो अधोसर रचना है याने इंफ्राइपूर का रख रखाओ करेगी और उनको उन्नयन करेगी इसका अध्यक्च कौन होगा आपको प्रश्न में ये पूछ रहे तो इसका अध्यक्च क विगत विधानसभा निर्वाचन 2018 की तुलना में इस पर मरवाही में मद्दाताओं की संख्या में कितनी व्रिद्धी हुई है इसका अंसर है 6886 देखे ये जो मरवाही विधानसभा छेतर है आपको पता होगा कि वर्श 2018 में जो विधानसभा निर्वाचन हुए थे उसमें श्री अजीत प्रमोद कुमार जोगी जी जो है वो विधायक के रुप में चुनकर आये थे टिक उसके बाद उनके निधन के बाद हाली में उनका निधन हुआ उसके बाद वो सेट रिक्त हो गई है तो उसके लिए एक उपचुनाओ कर आया जा रहा है जिसमें कुल मद दाताओं की संख्या के संबंद में मैंने बताया था कि एक लाख नब्य हजार के आसपास कुल मद दाता है जो कि सारे के सारे ग्रामिन शेत्रों से संबन देते हैं और पिछले वर्ष की अगर बात करें 2018 की है न यानि विधान सबा जब चुना हुआ था उस समय की जनसंख्या की तो उस जनसंख्या से अभी की जनसंख्या में वोटरों की संख्या कितनी बढ़ी है 6886 टिक याद करना भी बहुत आसान है तो ये थे हमारे आज की समसामी प्रश्णोतर शिंकला के अंतरगत कुल 10 प्रश्णा और उनके आंसर कीज़ आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा जदी वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें शेयर करें हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली कक्षा में कुछ नई जानकारियों के साथ कुछ नए प्रश्णों के साथ तब तक के लिए थैंक यू